नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पर। और आज मैं आपको बताऊंगा कि wassup का क्यूआर कोड वाला फीचर कैसे हटाएं या कैसे डिलीट करें, ये होगा कि नहीं, और अगर नहीं होगा तो हमें क्या करना है और होगा तो कैसे करना है, मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपने wassup में जाइए। wassup में जाने के बाद आपको ऊपर तीन डॉट पे टच करना है। यहाँ पे आपको सेटिंग्स पे जाना है। अब यहाँ पे आपके पास ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ ये क्यों दिया हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप इस पर टच करोगे तो यहाँ पे एक स्कैन कोड का भी ऑप्शन है। मान लीजिए आपका दोस्त है, वो आपको wassup करना चाहता है पर वो नंबर सेव नहीं करना चाहता है, तो वो इसी वाले ऑप्शन में आके अपने wassup से स्कैन कोड करके आपका जो कोड है वो स्कैन करेगा, तो बिना नंबर सेव करे ही एक wassup का चैट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे ये डिलीट कैसे होगा, मैं आपको बता दूं कि अभी तक wassup में ऐसा कोई फीचर नहीं है कि ये डिलीट हो सके, पर हाँ आप इसे चेंज कर सकते हैं और रीसेट कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए अगर आपने गलती से इस क्यूआर कोड को किसी को दे दिया है या सेंड कर दिया है तो आप इसे बदल सकते हैं और एक नया क्यूआर कोड अप्लाई कर सकते हैं। वो भी मैं आपको बता देता हूँ कैसे करना है। यहाँ पे इस वाले पेज पर आप आओगे, ऊपर आपको यहाँ पे तीन डॉट मिलेंगे, इस पे टच करोगे, यहाँ पर आपको मिलेगा रीसेट क्यूआर कोड। तो इस पे टच करेंगे आप तो आपका जो कोड है वो चेंज हो जाएगा। तो रीसेट पे क्लिक करें और आपका कोड बदल जाएगा। अब यहाँ पे अगर आपने किसी को अपना कोड दिया होगा तो वो कोड काम नहीं करेगा और नया वाला कोड अप्लाई होगा। शायद आप समझ गए होंगे। तो आप कोई भी वीडियो देख लीजिए, सब यही बताएंगे कि ये डिलीट नहीं होगा, पर हाँ आप इसे चेंज कर सकते हैं। तो शायद आपको समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, कोई सवाल है तो कमेंट करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।